एक लड़के के पीछे हाथ धोकर पड़ा एक जहरीला सांप चौंतीस दिन में पांच बार डस चुका है। मामला जानेंगे तो आप भी अचंभित हो जाएंगे। सांप ने सपने में भी आकर कहा, तुझे नौ बार डसूंगा। यूपी के fatehpur का यह मामला बड़े ही चर्चे में है। एक शख्स का दावा है कि चौंतीस दिन में एक सांप ने उसे पांच बार डस लिया है। अभी हाल ही में आपने खबर सुनी होगी कि एक बिहार के युवक ने सांप के काटने के बाद वापस सांप को ही काट लिया। लेकिन यह मामला संगीन है। विकास को पहली बार दो जून को सांप ने काटा था। बताया जा रहा है कि सुबह नौ बजे बिस्तर से उतरते ही सांप ने काट लिया था। इसके बाद परिवार वाले उसे प्राइवेट हॉस्पिटल लेके गए। डॉक्टर ने इलाज किया और स्वस्थ होकर पीड़ित घर भी आ गया। सभी को लगा यह आम घटना है। हालांकि यह सिलसिला खत्म नहीं हुआ। दस जून की रात को विकास को दोबारा सांप ने काट लिया। वो फिर अस्पताल गया और ठीक होकर वापस घर आया। उसके अंदर डर बैठ गया और सावधानी बरतने लगा। मगर सत्रह जून की रात को उसे फिर सांप ने डस लिया। वो बेहोश हो गया और परिजन टेंशन में आ गए और उसे अस्पताल लेके भागे। इसके सात दिन बाद ही सांप ने वापस फिर उसको डस लिया और चार दिन बाद दोबारा डस लिया। लगातार हो रही इस घटना के चलते परिवार के लोग दहशत में आ गए। इस घटना से डॉक्टर भी हैरान हैं। इसके चलते लोगों ने कुछ दिन घर से दूर रहने की सलाह भी दी। इसके बाद विकास अपनी मौसी के घर राधानगर पहुंचा। घर वालों को लगा विकास कुछ दिन घर से दूर रहेगा तो इस घटना को भुला पाएगा, मगर वहां भी वही हुआ जिस बात का डर था। उसे सांप ने फिर डस लिया। विकास ने बताया कि तीन बार काटने के बाद सांप उसके सपने में भी आया था, जिसमें सांप ने कहा, तुझे नौ बार डसूंगा, आठ बार बच जाएगा, लेकिन नौवीं बार खैर नहीं। विकास का इलाज करने वाले डॉक्टर जवाहरलाल का कहना है कि हर बार विकास को एंटी स्नेक वेनम इंजेक्शन और इमरजेंसी दवाइयां दी जाती हैं और हर बार ठीक होकर विकास घर भी चला जाता है, मगर सांप फिर काट लेता है। उसके शरीर पर सांप के काटने के निशान भी साफ नजर आते हैं। विकास का कहना है कि उसे पहले ही पता चल जाता है कि उसे सांप काटने वाला है। गांव के लोगों का मानना है कि सांप ने विकास की तस्वीर अपने आंखों में खींच ली है, इसलिए उसे डस रहा है। लड़का जहां भी जाता है सांप उसके पीछे पड़ जाता है।
इस घटना को जानने के बाद लोगों को फिल्म जानी दुश्मन की याद आ रही है, जिसमें देखा गया है कि सांप अपने दुश्मन की तस्वीर अपनी आंखों से खींच लेता है और उन लोगों को खोज खोज कर काट लेता है। कई बार इन सच्ची घटनाओं पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। आखिर मामला क्या है, कुछ कह नहीं सकते। आपका क्या मानना है? मैं अर्जुन कुमार, ये थी आज की ताजा खबर Desh Rojana पर।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।